इस दुनिया को सिर्फ अल्लाह चलाता है।
जरूरत पड़े तो उन्हें प्रेग्नेंट करो।
इस दुनिया को सिर्फ अल्लाह चलाता है, उन्हें करीब लाओ, खानदान से जुदा करो, जिस्मानी रिश्ते बनाओ, ज़रूरत पड़े तो प्रेग्नेंट करो और जल्द से जल्द उन्हें अगले मिशन के लिए हैंडओवर करो। कुछ ऐसे ही सीन के साथ फिल्म The Kerala Story का ट्रेलर जारी हो गया, जिसे देखकर आपकी रूह कांप जाएगी। इस movie में केरल में धर्मांतरण कराकर आतंकवाद की आग में झोंकी गई लड़कियों की कहानी है। ट्रेलर में केरल के हिंदू परिवार की शालिनी उन्नी कृष्णन के फातिमा बनने का दर्दनाक सफर दिखाया गया है। ट्रेलर की शुरुआत में एक हंसते खेलते परिवार का दृश्य है, जहां एक मां अपनी बेटी को हाथ से खाना खिलाती है, दुलारती है, परिवार में खुशहाली है, मगर परिवार की ये खुशहाली अतीत की बात हो चली और वजह है लव जिहाद। परिवार की बेटी शालिनी को मजहबी लोगों ने अपना मजहब कबूल कराया, शालिनी को फातिमा बनाया, उसका निकाह कराया और फिर उसके बाद झोंक दिया उसे आतंकवाद की आग में। ये सिर्फ एक शालिनी की कहानी नहीं है, बल्कि केरल राज्य की हजारों लड़कियों की कहानी है। एक दो नहीं बल्कि लापता हुई बत्तीस हजार लड़कियों के पीछे की घटनाओं का खुलासा करती है, जो कि केरल को झकझोर कर रख देने वाली कहानियों में से एक है। नमस्कार, रंग दे बसंती देखना शुरू कर चुके हैं आप। मैं हूं rajeevchoudhary। जैसे ही movie का ट्रेलर रिलीज हुआ तो मजहबी गैंग, वामपंथी ब्रिगेड और फैक्ट चेकर सामने आने लगे कि ये झूठी कहानी है, मजहब को बदनाम करने की कोशिश है, इस्लामोफोबिया है, यानी वही रटी रटाई स्क्रिप्ट पेश की जा रही है जो द कश्मीर फाइल्स के समय की गई थी। लेकिन असली सवालों को नकली जवाबों से नहीं ढका जा सकता। साल 2020 जनवरी का महीना, अचानक केरल में कैथोलिक चर्च के एक पादरी ने केरल की वामपंथी सरकार पर लव जिहाद को मूक अनुमति देने का आरोप लगाया था। पादरी का कहना था कि राज्य सरकार लव जिहाद के मामलों की अनदेखी कर रही है, जबकि लव जिहाद में ईसाई लड़कियों को फंसाकर उन्हें युद्धग्रस्त खाड़ी देशों में भेजा जा रहा है, जहां उनका सेक्स स्लेव यौन दासी की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है। सायरो मालाबार चर्च के बिशप ने जैसे ये लव जिहाद का ये मामला उठाया तो उन्हें भी इस्लामोफोबिया जैसे ताने दिए जाने लगे। लेकिन इसके बाद फिर सोशल मीडिया पर एक पोस्ट घूमती दिखाई दी। इस पोस्ट में सीरिया के अंदर बुरके में एक लड़की की नीलामी हो रही थी और पोस्ट के ऊपर लिखा था कि भारतीय हिंदू ईसाई लड़कियों को लव जिहाद वाले धार्मिक आतंकवादी प्रेम जाल में फंसाकर सीरिया में नीलाम कर रहे हैं। वो इन हिंदू ईसाई लड़कियों के साथ प्यार का नाटक करके यहाँ भेज देते हैं। वहाँ एक ईसाई लड़की की कीमत पचास डॉलर है और पंद्रह साल की हिंदू लड़की की कीमत तीन सौ डॉलर है। जैसे ये पोस्ट आई, इसका भी वही वायरल टेस्ट किया गया, वही फैक्ट चेक नापा गया, वही नाटक, वही साबित करने की कोशिश की गई कि ये खबर भी झूठी और आधारहीन है, हमारे मजहब को बदनाम किया जा रहा है, केरल का भाईचारा समाप्त करने की कोशिश की जा रही है। धीरे धीरे ये पोस्ट भी दब चली, लेकिन इसके कुछ दिनों बाद अचानक एक वीडियो सामने आई और सबकी बोलती बंद हो गई। ये वीडियो सीरिया से आई थी।
जिसमें तीन मलयाली महिलाएं सोनिया सेबेस्टियन उर्फ आयशा, निमिषा उर्फ फातिमा और रफीला, ये तीनों आतंकवादी संगठन आईएसआईएस के खात्मे के बाद अपना रोना रोती दिख रही थी और वापस अपने वतन आने की गुहार लगा रही थी। उस समय देश में कोरोना का आतंक चल रहा था, तो उस महामारी के शोर में ब्रेन वॉश करके आतंकवादी बना दी गई इन लड़कियों का वीडियो खबरों के नीचे दब गया। पर इस वीडियो से देश की खुफिया एजेंसियां सतर्क हो गई। वीडियो पर एजेंसियों की मोहर लग गई और जांच में पाया गया कि केरल की सत्यसारणी संस्था और पीएफआई मिलकर एक के बाद एक हिंदू और ईसाई लड़कियों का धर्मांतरण करके उनका ब्रेन वॉश करके सीरिया और अफगानिस्तान भेज रही है। ये video Khorasan files the journey of Indian Islamic State के नाम से आई थी। इसमें तीन भारतीय लड़कियां सोनिया उर्फ आयशा, निमिषा उर्फ फातिमा और रफीला अपनी अपनी कहानी बयां कर रही थी। निमिषा का नाम तो लोगों ने पहले भी सुना था। दरअसल निमिषा कोची में इंजीनियरिंग की छात्रा रही। उसे लव जिहाद के प्रेम जाल में फंसाया गया था। 20 जुलाई साल 2016 को निमिषा की मां बिंदु ने रोते हुए कहा था कि निमिषा को बहकाया गया है और जबरन इस्लाम कबूल करवाया गया है। दूसरी थी सोनिया, ये एक ईसाई लड़की है, अब आयशा के नाम से जानी जाती है। सोनिया ने साल 2011 में केरल कासरगोड के अब्दुल राशिद अब्दुल्ला से निकाह किया था। निकाह के कुछ दिनों बाद अब्दुल राशिद को एनआईए ने लव जिहाद और आतंक के मास्टरमाइंड के रूप में नामित किया। उसे पकड़ने की कोशिश की, किंतु वो पकड़ा जाता उससे पहले वो सोनिया को लेकर सीरिया निकल गया था। वहां कुछ समय बाद अब्दुल राशिद वहां इस्लाम के लिए लड़ता हुआ कुत्ते की मौत मारा गया। अब बची सोनिया उर्फ आयशा। आईएस के बाकी आतंकवादियों का वो खूब निवाला बनी। आतंकवादियों से बच्चे पैदा किए। वीडियो में अपने बच्चों के साथ भारत लौटना चाहती थी। कह रही थी कि अब हमारा स्थान असुरक्षित हो गया, हमारा जीवन बहुत मुश्किल हो गया, हम हमेशा भाग रहे हैं। इसी तरह धर्मनिरपेक्षता के साथ मजहब का प्याला पीकर प्रेम जाल में फंसी निमिषा भी लुटने पिटने के बाद वीडियो में वापस आना चाहती थी। कह रही थी कि हमारा ब्रेन वॉश किया गया। ब्रेन वॉश का अंदाजा इस बात से लगाइए कि निमिषा उर्फ फातिमा जो इंजीनियरिंग की छात्रा थी वो भी इस्लामिक खलीफा, इस्लामिक शरीयत, मदीने की रियासत के अनुसार जीवन जीना चाहने लगी थी। वीडियो में बोल रही थी कि हम इस्लामिक कानून के तहत जीने के लिए इस्लामिक जीवन की उम्मीद कर रहे थे, लेकिन यहाँ सब कुछ अब मैंने अलग पाया, अब मेरा जीवन बर्बाद हो चुका है। निमिषा हिंदू थी जिसने कुछ साल पहले ईसा नाम के एक मुस्लिम से निकाह कर लिया था। वो मजहब बदलकर फातिमा बन गई, लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं हुई। उसका अब्दुल उसे ईरान के रास्ते अफगानिस्तान ले गया, जहां दोनों आतंकवादी संगठन आईएसआईएस में शामिल हो गए। अब बताया जाता है कि खुरासान गुट की तरफ से लड़ रही थी, जो तालिबान का दुश्मन है। तालिबान के सत्ता में आने के बाद निमिषा अफगानिस्तान की एक जेल में बंद थी और उसकी तीन साल की बच्ची दर दर भटक रही थी। रफीला की शादी सैंतीस साल के कासरगोड के डॉक्टर इजस के साथ हुई थी, जो संभवतः आईएस के सदस्यों में थे एक था। उसने अगस्त 2020 में पूर्वी अफगानिस्तान के जलालाबाद की एक जेल में धावा बोल दिया था। इस हमले में लगभग 30 लोग मारे गए थे। पर किस्सा भी समाप्त नहीं हुआ। The Kerala Story एक सच को पर्दे पर ला रही है, क्योंकि कुछ समय पहले बिशप जॉर्ज कुरियन ने भी ईसाई लड़कियों को लव जिहाद में फंसाने का आरोप लगाते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी को पत्र लिखा था। लिखे पत्र में उन्होंने गृह मंत्री से कहा था कि 2005 से 2012 के बीच 4000 से ज़्यादा ईसाई लड़कियों का धर्म परिवर्तन कराया गया है। उन्होंने लिखा था कि ऐसा लगता है कि ईसाई समुदाय की लड़कियां इस्लामिक कट्टरपंथियों का सॉफ्ट टारगेट है, उन्हें लव जिहाद का शिकार बनाकर आतंकी गतिविधियों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। उन्होंने इसकी एनआईए से जांच कराने की मांग की थी। यदि यह एक दो घटना होती तो इसे नज़रअंदाज किया जा सकता था, परंतु केरल में ऐसे कई मामले सामने आए। लड़कियों का धर्मांतरण कर उनसे शादी की जाती है, वो लड़कियां फिर अचानक गायब हो जाती है और कुछ समय बाद उन्हें आईएसआईएस की आतंकी गतिविधियों में सीरिया या अफगानिस्तान में लिप्त पाया जाता है। ये सिर्फ एक संयोग नहीं है, अपितु एक साजिश का हिस्सा उस समय से बताया गया था। अगर केरल के मामले को समझे तो The Kerala Story में कुछ भी गलत नहीं हो सकता। साल 2006 से 2011 तक केरल के मुख्यमंत्री रहे वी एस अच्युतानंदन ने जब भी लव जिहाद के मामले को उठाया, उन पर कट्टरपंथी होने का तमगा लगा दिया गया। लेकिन जब सरकार बदली और राज्य के मुख्यमंत्री ओमान चांडी ने जो कहा, उससे देश और केरल का हिंदू समाज स्तब्ध रह गया। 4 सितंबर साल 2012 केरल के तत्कालीन मुख्यमंत्री ओमान चांडी ने एक सवाल के जवाब में बताया था कि 2006 से 2012 तक राज्य में 7,713 लोग इस्लाम में मतांतरित किए गए। इनमें कुल मतांतरित 2,688 महिलाओं में से दो हज़ार एक सौ छियानवे हिंदू महिला थी और चार सौ बानवे ईसाई। लेकिन इस रिपोर्ट के तुरंत बाद मुस्लिम गुटों ने वही दबाव, वही प्रेशर चंडी पर डाला जो वी एस अच्युतानंदन पर डाला गया था। इसके बाद फिर वही हुआ। राज्य सरकार ने अदालत में प्रतिवेदन दर्ज करके इसके ठीक उल्टा कहा कि लव जिहाद जैसी कोई चीज केरल में नहीं है। जबकि उसी दौरान केरल से प्रकाशित एक पत्रिका में साफ-साफ छपा था कि लव जिहाद केरल के संभ्रांत हिंदू परिवारों और रईस ईसाई परिवारों को बेखटके निशाने बना रहा है। इसके लिए व्यावसायिक कॉलेजों, तकनीकी शिक्षण संस्थानों पर नजर रखी जाती है। मुस्लिम गुट मुस्लिम लड़कों को तमाम तरह के सांस्कृतिक कार्यक्रम करने और उसमें गैर मुस्लिम लड़कियों को इनाम देने को उकसाते हैं ताकि उन्हें फांसा जा सके। जो लड़कियां उनकी तरफ आकर्षित होती है उन्हें मुस्लिम लड़कियों के साथ घुलने मिलने का भरपूर मौका दिया जाता है। इन शुरुआती तैयारियों के बाद लव जिहाद के खाके को क्रियान्वित किया जाता है। तब जैसे इस पत्रिका की प्रतियां छपकर आई, पूरे केरल में बड़ी संख्या में मुस्लिम कट्टरपंथियों ने इन्हें खरीदा और फाड़ कर जला डाला। अगले दिन दुकानों में गिनती की प्रतियां रह गई थी। राजनीतिक स्तर पर चांडी के बयान की आलोचना के बाद सेक्युलर मीडिया ने वहां के मुख्यमंत्री के बयान को पूरी तरह अनदेखा कर दिया था।
दक्षिण भारत के इस मामले को उत्तर भारत में बड़े स्तर पर हवा तो मिली, लेकिन इस लव जिहाद को राजनीतिक एजेंडा बताकर लोग कन्नी काटते नजर आए। लेकिन केरल में इस गुप्त एजेंडे के तहत प्रेम जाल में फंसकर हिंदू युवतियों से निकाह करके उन्हें धर्मांतरित करने का षड्यंत्र जारी रहा। साल 2012 में छपी साप्ताहिक पत्रिका के आंकड़े बताते हैं कि केरल में हर महीने 100 से 180 युवतियां मतांतरित की जा रही थी। उसी दौरान भारत की एक और बड़ी पत्रिका के अनुसार मालाबार की एक इस्लामिक काउंसिल के 2012 तक के धर्मांतरण के आंकड़े बता रहे थे कि 2007 में 627, जिसमें से 441 हिंदू लड़कियां थी और एक सौ छियासी ईसाई। 2008 में आठ सौ पिचासी में से 727 हिंदू, एक सौ अट्ठावन ईसाई लड़कियां। साल 2009 में छह सौ चौहत्तर में से पाँच सौ छियासठ हिंदू लड़कियां, एक सौ आठ ईसाई लड़कियां। 2010 में छह सौ छियासठ में से पाँच सौ छियासठ हिंदू लड़कियां और अट्ठानवे ईसाई लड़कियां। साल 2011 में तीन सौ तिरानवे में से 305 हिंदू लड़कियां और अट्ठासी ईसाई। अब आप खुद सोचिए कि अब 2023 में आंकड़े क्या होंगे और क्या हाल होगा। जबकि इसके उलट देखिए, साल 2008 से 2012 तक महज आठ मुस्लिम महिलाओं ने ही गैर मुस्लिम पुरुषों से प्रेम विवाह किया। ऐसा नहीं है कि खबरें दब जाती है। साल 2016 में एक सैन्य अधिकारी मिनी विजयन ने आरोप लगाया कि उनकी बेटी अर्पणा को जबरन इस्लाम में परिवर्तित किया गया। सैन्य अधिकारी की बेटी का ब्रेन वॉश समझिए कि कोच्चि में अपने छात्रावास में लापता होने वाली बीटेक की छात्रा अर्पणा ने मलप्पुरम के एक ऑटो चालक आशिक नाम के लड़के से शादी की थी और पिता की रिपोर्ट पर जब वह सुमैया नामक एक महिला के साथ अदालत में पेश होने आई तो अर्पणा ने अधिकारियों से कहा कि उसने इस्लाम अपने आप कबूल किया है और अपनी मां के साथ नहीं रह जाना चाहती। इन सब आंकड़ों के बीच अजीब बात यह है कि गैर मुस्लिमों को फुसलाने के साथ ही अलगाववादी गुट मुस्लिम लड़कियों को, मुस्लिम युवतियों को किसी गैर मुस्लिम लड़के से बात तक नहीं करने देते। ये कट्टरपंथी तत्व मुस्लिम महिलाओं को हिंदुओं के घरों में भी काम करने से रोकते हैं। इतना सब कुछ होने के बाद भी देश के स्वघोषित राजनीतिक दल और वामपंथियों का समूह सांप्रदायिक चश्मे से देखकर लव जिहाद के मिथक को काल्पनिक बताता है। अब ऐसे में फिल्म की कहानी को लेकर विवाद खड़ा होने की संभावना है। कई तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं। अगर इतने बड़े पैमाने पर हिंदू और ईसाई लड़कियों को इस्लाम में कन्वर्ट करने के बाद आतंकवादियों को बेचा गया तो केंद्र सरकार और राज्य सरकार को इतनी बड़ी घटना की खबर कैसे नहीं हुई? किसने इतनी बड़ी संख्या में लड़कियों का अपहरण करा के उन्हें गायब कर दिया? केरल में किसकी मदद से ये सब होता रहा? आज इतना ही। जल्दी हम ब्रेन वॉश के साइकोलॉजिकल फंडों को लेकर भी एक वीडियो लेकर आएंगे ताकि आपको पता चले कि कैसे ये खेल आरंभ होता है और कैसे इसका अंत। कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।